स्वागत है फ्रेंड आप सभी का। आज का हमारा टॉपिक है Transformer. फ्रेंड्स आज हम जानेंगे Transformer के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप 25 question जो कि हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं आज के हमारे पहले प्रश्न की ओर। आज का पहला question, transformer किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, अननोन प्रेरण। जी हाँ फ्रेंड, Transformer अननोन प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है, जिसे कि हम म्यूचुअल इंडक्शन कहते हैं। जी हाँ, Transformer जो है फैराडे के म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। इसके अलावा आपको यह भी याद रखना है कि माइकल फैराडे ने 1831 में Transformer का आविष्कार किया था। नेक्स्ट question, Transformer में कौन सी हानियां लोड के साथ परिवर्तित होती है? तो इसका करेक्ट जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, कॉपर हानियां। जी हाँ फ्रेंड्स, कॉपर जो हानियां जो होती है वो लोड के साथ परिवर्तित होती रहती है, जिसे कि हम Copper Losses कहते हैं। नेक्स्ट question, Transformer में भंवर धारा हानि रोकने का उपाय क्या है? भंवर धारा हानि मतलब Eddy Current Losses. Transformer में Eddy Current Losses रोकने का उपाय क्या है? तो इसका सही जवाब होगा option number C, laminated core. जी हाँ, कोर को लैमिनेटेड इसलिए किया जाता है ताकि Eddy Current Losses ना हो। नेक्स्ट question, किस प्रकार के संयोजन में न्यूट्रल पॉइंट की जरूरत नहीं होती? आपको यहाँ पूछा गया है फ्रेंड्स कि किस कनेक्शन में न्यूट्रल पॉइंट की जरूरत नहीं होती, तो इसका करेक्ट जवाब होगा option number C, delta connection. जी हाँ फ्रेंड, डेल्टा कनेक्शन में न्यूट्रल पॉइंट की जरूरत नहीं होती। नेक्स्ट question, एक Transformer की प्राइमरी और सेकेंडरी वोल्टेज के बीच फेज अंतर होता है, तो इसका करेक्ट जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, 180। जी हाँ फ्रेंड, एक Transformer की प्राइमरी और सेकेंडरी वोल्टेज के बीच 180 फेज का अंतर होता है। नेक्स्ट question, Transformer के ब्रीदर में प्रयुक्त रसायन होता है। फ्रेंड Transformer के ब्रीदर में प्रयुक्त रसायन क्या होता है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ये, सिलिका जेल। जी हाँ, सिलिका जेल ऐसा पदार्थ है जो हवा में से नमी को सोख लेता है, तभी इसका यूज ब्रीदर में होता है। फ्रेंड जब भी सिलिका जेल नया होता है तो ये ब्लू नीले कलर का होता है, बाद में नमी सोखने के बाद इसका कलर चेंज होकर पिंक गुलाबी हो जाता है। नेक्स्ट question, Transformer कौन सी विद्युत धारा पर कार्य करता है? फ्रेंड आपको पूछा गया है कि Transformer कौन सी विद्युत धारा पर कार्य करता है, तो इसका आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ, प्रत्यावर्ती धारा। जी हाँ, Transformer जो होता है वो केवल एसी करंट पर कार्य करता है, अल्टरनेटिंग करंट पर कार्य करता है, ना कि डीसी। नेक्स्ट question है, Transformer पर ओपन सर्किट टेस्ट परीक्षण किस शक्ति हानि का आकलन किया जाता है? फ्रेंड आपको यहाँ पूछा गया है कि ओपन सर्किट टेस्ट करने से किस लॉसेस का हमें पता चलता है, तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ, कोर लॉसेस। यानी ओपन सर्किट टेस्ट करने से हमें कोर लॉसेस का पता चलता है, यानी शॉर्ट सर्किट टेस्ट करने से हमें Copper Losses का पता चलता है। नेक्स्ट question, Transformer की दक्षता कितनी होती है? फ्रेंड आपको पूछा गया है कि Transformer की दक्षता कितनी होती है, तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ये, 95 से 98% तक। जी हाँ, Transformer एक ऐसी मशीन है जिसकी अन्य मशीनों की तुलना में सबसे ज़्यादा एफिशिएंसी होती है, तो आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में कौन सा transformer का भाग नहीं है? आपको पूछा गया है कि transformer का कौन सा पार्ट नहीं है, तो इनमें से सही जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर बी आर्मेचर। जी हाँ, आर्मेचर जो होता है वो जनरेटर या तो मोटर में होता है, बाकी कंजर्वेटर, क्रोड ब्रीदर ये transformer के पार्ट है। फ्रेंड ये जो हम क्वेश्चन अभी करा रहे हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आपको वीडियो पूरा देखना है। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड बेल आइकन की घंटी को प्रेस करो ताकि हर एक नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन, transformer में जिन सिरों पर सप्लाई देंगे वह कहलाती है। फ्रेंड आपको पूछा गया है कि जिन सिरों पर सप्लाई देंगे वह transformer की कौन सी वाइंडिंग होती है, तो इसका करेक्ट जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर ये प्राइमरी वाइंडिंग। जी हाँ फ्रेंड, जहाँ से हम इनपुट सप्लाई देते हैं वह हमारी प्राइमरी वाइंडिंग होती है एंड जहाँ से हम आउटपुट सप्लाई लेते हैं वो हमारी सेकेंडरी वाइंडिंग होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Power transformer में भाग का नाम क्या है? फ्रेंड आपको यहाँ पर Power transformer का एक पार्ट दिया है और इसका नाम आपको बताना है। ऑप्शन है breather, tap changer, explosion vent, Buchholz relay. तो इसका सही जवाब होगा option number D Buchholz relay. जी हाँ फ्रेंड, यह एक बुकोज रिले है और यह एक सेफ्टी डिवाइस होता है जो कि transformer में earth fault, short circuit, overload से सुरक्षा प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, transformer में ताप मापने के लिए लगाया जाता है। फ्रेंड आपको यहाँ पूछा गया है कि transformer में टेम्परेचर मेजर करने के लिए क्या लगाया जाता है, तो इसका करेक्ट जवाब जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ ताप गेज, जिसे कि हम टेम्परेचर गेज भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, transformer कोर बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? फ्रेंड आपको पूछा गया है कि transformer की कोर बनाने के लिए किस मटेरियल का यूज हम करते हैं, तो आपको याद रखना है इसका सही आंसर रहेगा option number D silicon steel. जी हाँ फ्रेंड, सिलिकॉन स्टील का यूज हम कोर बनाने के लिए करते हैं। फ्रेंड आपके इसमें दो क्वेश्चन बन जाते हैं। पहला तो सिलिकॉन स्टील का यूज हम क्यों करते हैं एंड जो कोर बनाते हैं उसमें हम लैमिनेशन क्यों करते हैं। तो आपको याद रखना है सिलिकॉन स्टील का यूज हम इसलिए करते हैं ताकि Hysteresis losses ना हो एंड जो हम कोर बनाते हैं उसमें लैमिनेशन इसलिए किया जाता है ताकि Eddy Current Losses ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, transformer की रेटिंग व्यक्त होती है। फ्रेंड आपको यहाँ पूछा गया है कि transformer की रेटिंग किसमें व्यक्त होती है, तो इसका सही जवाब जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ किलो वोल्ट एम्पियर। जी हाँ फ्रेंड, transformer की रेटिंग KVA में होती है, जिसे हम किलो वोल्ट एम्पियर भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राइमरी वाइंडिंग में सेकेंडरी वाइंडिंग से अधिक लपटे हैं तो वह कौन सा transformer होगा? फ्रेंड यहाँ आपको पूछा गया है कि प्राइमरी वाइंडिंग में सेकेंडरी वाइंडिंग से अधिक टर्ने हैं तो वह कौन सा transformer होगा, तो इसका सही जवाब जाएगा option number B step down transformer. जी हाँ फ्रेंड, Step down transformer में प्राइमरी में ज़्यादा टर्ने होती है एंड सेकेंडरी में कम टर्ने होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस transformer में वाइंडिंग कोर से घिरी होती है उसे कहते हैं। फ्रेंड यहाँ आपको पूछा गया है कि कौन से transformer में वाइंडिंग कोर से घिरी होती है, तो इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर ये सेल टाइप transformer. जी हाँ फ्रेंड, सेल टाइप transformer में ई एंड आई टाइप की स्टंपिंग होती है, जिसके बीच वाले लिम्ब पे वाइंडिंग घिरी होती है, लपेटी होती है, उसे सेल टाइप transformer कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, transformer में कौन सी रिले होती है? तो फ्रेंड्स आपको बताना है कि transformer में कौन सी रिले होती है। तो ऑप्शन है आपके पास thermal relay, Buchholz relay, current relay, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब होगा option number B, Buchholz relay. जी हाँ, बुकोज रिले एक सेफ्टी डिवाइस होती है, सुरक्षा डिवाइस होती है, जो कि transformer को ओवरलोड से, शॉर्ट सर्किट से एंड अर्थ फॉल्ट से सुरक्षा प्रदान करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, transformer की दक्षता शत प्रतिशत हो उसे कहा जाता है? तो इसका सही जवाब क्या रहेगा फ्रेंड? इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर सी, आदर्श transformer. जी हाँ फ्रेंड, जिस transformer की इफिशियंसी सबसे अच्छी होती है, जिसकी दक्षता सबसे अच्छी होती है, शत प्रतिशत होती है, उसे आदर्श transformer कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, transformer की वाइंडिंग किस नाम से जानी जाती है? तो फ्रेंड इस सवाल का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है एंड आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड बेल आइकन की घंटी को प्रेस करो ताकि हर एक नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो जाकर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब प्राइमरी और सेकेंडरी वोल्टेज एक ही वाइंडिंग से प्राप्त हो रही हो तो उस transformer को कहा जाता है? फ्रेंड यहाँ पे आपको पूछा गया है कि प्राइमरी एंड सेकेंडरी वोल्टेज एक ही वाइंडिंग से प्राप्त हो रही हो तो उस transformer को क्या कहा जाता है? तो इसका सही जवाब रहेगा friend option number B, auto transformer. जी हाँ फ्रेंड, auto transformer में एक ही वाइंडिंग होती है जहाँ से आपको वोल्टेज मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, transformer कोर में स्टील और सिलिकॉन स्टील की संरचना क्या है? फ्रेंड यहाँ पूछा गया है कि transformer कोर में स्टील और सिलिकॉन स्टील का अनुपात कितना होता है? तो इसका सही जवाब रहेगा option number C, steel 93% and silicon 7%। Next question है, transformer के अंदर Iron Losses होते हैं। तो फ्रेंड आपको बताना है कि transformer के अंदर Iron Losses कहाँ होते हैं। तो इसका सही जवाब जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ कोर में। जी हाँ फ्रेंड्स, Iron Losses जो होते हैं वो कोर में होते हैं। इसके अलावा आपको याद रखना है जो Copper Losses होते हैं वो वाइंडिंग में होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, transformer का उपयोग के परिणाम को परिवर्तित करने के लिए किया जाता है। फ्रेंड आपको यहाँ पूछा गया है कि transformer का उपयोग किस चीज को परिवर्तित करने के लिए किया जाता है, तो इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर बी, वोल्टेज। जी हाँ फ्रेंड्स, वोल्टेज को कम ज्यादा करने के लिए हम transformer का उपयोग करते हैं। फ्रेंड्स transformer एक ऐसा static device है जो कि फ्रीक्वेंसी को चेंज न करते हुए वोल्टेज को कम ज्यादा यानी Step up Step down करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिजली transformer में बुकोज रिले का कार्य क्या होता है? फ्रेंड आपको पूछा गया है कि transformer में बुकोज रिले का कार्य क्या होता है, तो इसका सही जवाब जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ अतिभार लघुपतन से सुरक्षा। यानी फ्रेंड बुकोज रिले का कार्य होता है ओवरलोडिंग एंड शॉर्ट सर्किट से Transformer की सुरक्षा प्रदान करना। फ्रेंड इसके अलावा आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना एंड शेयर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में।